कि है या इव्रिवन इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमें मुबाईल अप से कैसे पेमें अपडेट करते हैं पेमेंट अपडेट और विजेट फालो अप कैसे अपडेट करते है वह हम माई क्पिलेटर का आप ओपन किया जहां से हमने कोई भी एक loan detail page open किया कोई भी एक loan number पर माली यह loan page है इस customer से हमने payment collect किया तो इस पर बिल्कुल bottom में proceed का option है प्रोसीड पर क्लिक करते ही दो option आपके सामने आते हैं payment और widget follow up अगर हमने payment लिया है customer से तो हमें यह form fill करना होता है तो payment लेने के बाद सबसे पहले पूछता है place contacted आप customer से कहा मिले उसके residence पर office address पर या कोई अलग जगे पर मिले तो वह हम यहां से select करते है residence person contacted आप किसे मिले है customer से या उसके relative से या किसी other person से वह हमने यहां से select किया payment के mode क्या है cash collect किया है check collect किया है dd pay है या customer online payment करने वाला है तो online online payment में भी तीन mode है आपके पास direct deposit online और money transfer तो आप यहां से select करेंगे तो suppose customer ने cash pay किया है उसके बाद payment टाइप किया है regular payment payment है for close settlement है या check bonds charge है तो अभी हमने रेगुलर पेमेंट क्लेक किया पेमेंट डेट हमें यहां से select करनी है जिस डेट में आप पैसा collect कर रहे है वो डेट यहां से amount paid करना है कितना amount customer हमें pay किया है वह amount हमें यहां fill करना है वह amount fill करने के बाद अगला column है receipt number तो अगर receipt number हमने जनरेट किया है तो वह हमने यहां enter किया अगर receipt number नहीं है हमारे पास तो हम इसको blank छोड़ सकते है और यहां से हमने इसको update करना है यहां से मेरा यह payment का feedback update हो गया तो यह direct मेरे telecaller को update हो गया इसकी trail बन गई अब मुझे अपने caller को call करके नहीं बताना है कि मैंने इस loan number पर पैसा collect किया है जिसका receipt number यह है यह सारी information मेरे telecaller को auto update हो गई तो अभी यह तो हो गया payment का payment में कि second में आपको दिखाता हूँ check का महा लेजे payment में कस्टुमर के घर से relative मिले जिन्होंने मुझे check दिया उसके बाद regular payment है तो यहां payment date तो देखिए अभी जब हमने cash लिया था तो यहां option कम आ रहे थे अभी check के check जब हमने code लिया तो यहां column बढ़ गए तो amount paid कितना amount का check है वो bank name किस bank का वो check है वो branch name, check number, receipt number अगर check की कोई आप बना रहे हैं तो वो यहां से update कर देंगे तो यह सारी detail की हमने posting की यह हमारे telecaller को real time में update हो गई अगला अब हम देखते हैं widget follow up तो कोई भी एक loan detail page open किया यहां widget follow up पे click किया तो सबसे पहले हम customer से कहां मिले घर पर, person contacted किस से मिले और code जिस code को आप use करना चाते हैं वो code हम ले लेंगे यहां से अगर customer आपको PTP दे रहा है तो PTP DT एक PTP break होने के बाद अगर कोई दूसरी date दे रहा है customer आपको तो PTP 1 अगर आप उसके लिए message छोड़ के आया है तो message callback करने के लिए अगर customer आपको बोला है तो CB अगर customer not contactable है तो NCT अगला code है DISP, it means dispute है तो DISP अगर customer payment करने से मना कर रहा है not interested to pay NITP customer कहीं बाहर गया हुआ है out station customer shift कर गया है तो shifted अगर customer skip है तो skip इसकी आपको फिर tracing करते हैं आप लोग जैसा आपका है process है अगला है DL यह होता है door lock और अगला है repo तो यह सारे code है कोई भी एक code अगर मैं यूज करता हूँ suppose customer मुझे PTP दिया तो मैंने PTP लिया action amount कितने amount के लिए मैं customer के पास आया था जितना amount मुझे उससे लेना है वह amount तो मैंने यह वह amount फिल किया उसके बाद next action date PTP कप की दिया customer मुझे वह date यहां लिया next action time जिस टाइम पर customer मुझे pay करने वाला है वह time फिल किया पीटीपी मोड कस्टुमर कैसे पेमेंट करने वाला है तो मैंने वह यहां कस्टुमर से पूछ कर अपडेट किया पीटीपी एड्रस कस्टुमर कहां से पेमेंट देने वाले हैं वह अपडेट किया उसका अगर लेंडमार कुछ हमें फिल करना है तो वह Customer अगर कोई अपना नया नमर दे रहे हैं तो वह यहां डाल सकते हैं नया एड्रस दे रहे हैं तो यहां डाल सकते हैं और अपडेट कर देंगे तो यहां से अपडेट करते ही मैंने अभी 27 तारिक की PTP लिया है पीटीपी निकाली है और 27 तारिक को उसको फिर से रिमाइंडर आएगा कि यह एक पीटीपी है जो डेटिल मुझे यहां दिखेगी वही डेटिल मेरे टेली कॉलर को भी दिखेगी कि इस डेट में इस लोन नंबर का इतना पेमेंट कलेक्ट होना है तो ऐसे हम यहां से कोई भ से अई अदर पर सब्सक्राइब कर ना सिफ्टेड़ तो यहां पूच रहा है नेक्सित एक्शन डेट तो अमने पता ही infrastructure S Secondly Прав तो हमें गर्टी में दान हिए उसका निया अड्रस हैपके को पता लग जाएगा अप़ेश सुपर्वाइजर को पता लग जाएगा तो ऐसे करके हमें follow up के सारे code थे जो मैंने आपको अभी दिखाए और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दूसरे वीडियो देखिए वीडियो देखने के लिए धन्यबाद